Audio Jungle. Audio Jungle.
ज़्यादातर हम होटल और रेस्टोरेंट में खाना खाने जाते हैं, सबसे ज़्यादा डिश कौन सी ऑर्डर करते हैं? Paneer butter masala. इतना टेस्टी होता है खाने में कि इसको हम घर पर भी बनाना चाहते हैं पर बना नहीं पाते हैं। तो आज मैं आपको सबसे आसान तरीका बताने वाला हूँ paneer butter masala बनाने का। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैंने 200 ग्राम पनीर लिया है, दो प्याज, दो टमाटर और पाँच से छः हरी मिर्च ली है। हरी मिर्च ज़्यादा तीखी नहीं है तो मैंने मिर्ची का यूज़ ज़्यादा किया है। और सबसे पहले अपने टमाटरों को रफली काटना है। रफली काट के टमाटरों को पीसना है आपने। तो टमाटरों के साथ जो हरी मिर्ची हमने ली है ना, उसको भी साथ में ग्राइंड कर दीजिए। टमाटरों के साथ मिर्ची को पीस के डालेंगे, बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट आएगा। साथ में आपने एक छोटा चम्मच degi mirch powder या कश्मीरी मिर्च पाउडर डालना है, इससे ना ग्रेवी में कलर अच्छा आता है। तो एकदम फाइन पेस्ट बना लेना है, देखिए इस तरह से। और कलर देखिए, टमाटरों का कलर कितना रेड हो गया, ये कैसे हुआ? degi mirch powder से। तो इनको बाउल में निकाल लेते हैं। मिक्सी ग्राइंडर जार में थोड़े से टमाटर चिपके रहेंगे, थोड़ा सा पानी डाल के इनको मिक्स कर दीजिए। प्याज को आपने बारीक काट लेना है, देखिए इस तरह से। तो सबसे आसान तरीका बता रहा हूँ मैं आपको घर पर paneer butter masala बनाने का। आपने वीडियो को ना पूरा देखना, स्किप नहीं करना है। दो बड़े चम्मच कढ़ाई में oil डालना है, एक तेज पत्ता ऐड करेंगे, एक दालचीनी, साथ में आपने इसमें एक बड़ी इलायची डालनी है, एक तो आप इसमें छोटी इलायची डाल दीजिए। और इसके साथ में आपने एक छोटा चम्मच साबुत जीरा ऐड कर देना है। मसालों को तिड़काने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पे, क्योंकि जब तक मसाले प्याज के साथ पकेंगे अपना फ्लेवर छोड़ते रहेंगे। तो देखिए साबुत जीरा भी हमारा तिड़क चुका है। इसके बाद आपने इसमें दो छोटे चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन ऐड करना है। लहसुन को आप कूट के भी डाल सकते हैं यहाँ पे। गैस की फ्लेम आपने मीडियम रखनी है। मीडियम फ्लेम में आपने लहसुन को थोड़ी देर के लिए पका लेना है। और ये देखिए ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना है लहसुन को आपने। इसके बाद आपने इसके अंदर बारीक कटा हुआ प्याज ऐड कर देना है। और अब आपने गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई रखनी है। मीडियम टू हाई फ्लेम में आपने प्याज को तब तक पकाना है जब तक प्याज का जो कलर है लाइट गोल्डन ब्राउन होना शुरू ना हो जाए। और कंटिन्यू आपने पलटा चलाते रहना है ताकि सारे प्याज में एक जैसा कलर आए। तो देखिए प्याज का कलर यहाँ पे चेंज हो चुका है। इसके बाद आपने यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करना है एक छोटा चम्मच भर के। और गैस की फ्लेम वैसे ही आपने मीडियम रखनी है। मीडियम फ्लेम में इसके बाद आपने अदरक लहसुन के पेस्ट को भी अच्छी तरह से पका लेना है। देखिए अदरक लहसुन का पेस्ट भी पक चुका है और प्याज का कलर लाइट गोल्डन ब्राउन हो चुका है। आधा छोटे चम्मच आपने इसमें हल्दी पाउडर ऐड करना है। आधा छोटा चम्मच आपने इसमें degi mirch powder डालना है। तो यहाँ पे मैंने तीखे वाली लाल मिर्च पाउडर का यूज़ नहीं किया है। जो degi mirch powder होता है ना, इससे तीखा भी होता है खाना और कलर भी अच्छा आता है। हल्दी पाउडर और degi mirch powder को एकदम लो फ्लेम में थोड़ी देर के लिए पका लीजिए। इसके बाद आपने इसमें पिसे हुए टमाटर ऐड कर देने हैं और साथ में इसमें आपने एक छोटा चम्मच नमक भी ऐड कर देना है। और अब आपने गैस की फ्लेम हाई रखनी है। हाई फ्लेम में आपने टमाटरों को भी अच्छी तरह से पकाना है जब तक टमाटर पकने के बाद अच्छे से oil ना छोड़ दें।
तो ये देखिए टमाटर भी हमारे एकदम ड्राई हो चुके हैं। इसके साथ में मसाले भी ऐड कर देते हैं। आधा छोटा चम्मच आपने इसमें धनिया पाउडर ऐड करना है और आधा छोटा चम्मच आपने इसमें जीरा पाउडर डालना है। थोड़ी सी इसमें रोस्ट की kasoori methi ऐड करते हैं और मसालों को भी प्याज टमाटर के साथ अच्छी तरह से मिक्स करके थोड़ी देर के लिए पका लेते हैं। और जैसे आप मसाले डालेंगे, मसाले ना कढ़ाई के साथ चिपकना शुरू हो जाते हैं, तो थोड़ा सा आपने इसमें पानी ऐड कर लेना है और पानी के साथ मसालों को ना अच्छी तरह से आपने पका लेना है यहाँ पे। तो गैस की फ्लेम आपने लो रखनी है, अच्छे से इनको पकने दीजिए। और यहाँ पे आपने 10 से 12 काजू लेने हैं, उनको गर्म पानी में भिगो के रखना है कम से कम आधे घंटे के लिए। काजू ना ग्रेवी को बाइंड करेंगे और अच्छा टेस्ट भी लाएंगे। तो काजू को आपने थोड़ा सा पानी डाल के ना पीस लेना है यहाँ पे और एकदम फाइन पेस्ट बना लेना। देखिए तो इतना सा काजू का पेस्ट आपकी ग्रेवी को जैसे होटल और रेस्टोरेंट में ग्रेवी बनती है ना वैसा ही बना देगा। तो ये देखिए मसाले हमारे अच्छी तरह से पक चुके हैं, अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। इसके बाद आपने इसमें काजू का पेस्ट ऐड करना है और मिक्सी ग्राइंडर जार में थोड़ा सा पेस्ट चिपका रह जाएगा, हल्का सा पानी डालिए, उसको भी डाल दीजिए साथ में। अब यहाँ पे अगर आपने प्रॉपर होटल और रेस्टोरेंट वाला टेस्ट लाना है इसके अंदर ना, तो आपने क्या करना है, पहले तो काजू पेस्ट को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए और गैस की फ्लेम आपने हाई रखनी है जब आप इसको मिक्स करेंगे। जैसे पकना शुरू हो जाएगा इसके बाद आपने क्या करना है, ऊपर से इसको ना कवर कर दीजिए। एकदम लो फ्लेम में 3 से 4 मिनट तक इसको पकने देना है और बीच बीच में आपने पलटाना चलाते भी रहना है, क्योंकि काजू का पेस्ट डालते हैं ना ग्रेवी जो कढ़ाई के नीचे चिपकती है। तो लो फ्लेम में आपने काजू के पेस्ट को तब तक पकाना है जब तक ये पकने के बाद अच्छी तरह से ऑयल ना छोड़ दे। और ये देखिए काजू का पेस्ट भी प्याज टमाटर के साथ अच्छी तरह से पक चुका है। इसके बाद हम ग्रेवी को पतला करेंगे। तो काजू के पेस्ट को अच्छी तरह से पकाएंगे ना, काजू का जो अपना टेस्ट है ना वो ख़त्म हो जाता है और ग्रेवी के साथ मिक्स होने के बाद ना बहुत ही बढ़िया टेस्ट निकल के आता है। तो ये देखिए हमारी जो ग्रेवी है अच्छी तरह से पक चुकी है। इसके बाद आपने इसमें थोड़ा सा garam masala powder ऐड करना है, साथ में आपने इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालना है। इनको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। तो चलिए ग्रेवी बन चुकी है। अब paneer butter masala बना रहे हैं तो बटर भी डालना है, पर बटर का यूज़ आपने कैसे करना है वो दिखाता हूँ। यहाँ पे मैंने एक नॉन स्टिक पैन लिया है और उसमें 2 से 3 क्यूब बटर के ऐड करेंगे। जैसे आपका बटर थोड़ा सा मेल्ट हो जाए, इसके बाद आपने इसके अंदर जो पनीर काट के रखा था ना वो ऐड करना है। तो देखिए पूरी तरह से मैंने बटर को मेल्ट नहीं किया है, ज़्यादा मेल्ट करेंगे तो बटर ना जलना शुरू हो जाता है। तो और सारे का सारा पनीर देखिए मैंने एक बार में डाल दिया है। थोड़ा सा आपने पनीर में हल्दी पाउडर डालना है, थोड़ा सा degi mirch powder डाल दीजिए और थोड़ी सी आपने इसके ऊपर kasoori methi डालनी है, बिल्कुल थोड़ा सा नमक भी डालते हैं साथ में। तो बटर के साथ आप पनीर को मिक्स करके पकाएंगे ना, पनीर के अंदर तक बटर का टेस्ट आएगा। गैस की फ्लेम आपने मीडियम टू हाई रखनी है और पनीर को आपने बटर के साथ तब तक शैलो फ्राई करना है जब तक पनीर के अंदर जो मॉइस्चर होता है ना वो ख़त्म ना हो जाए और ज़्यादा हिलाने की ज़रूरत भी नहीं है। देखिए इस तरह से आप इसको पका लीजिए। पनीर को आप ज़्यादा पलटे से हिलाएंगे तो पनीर ना टूटना शुरू हो जाता है। तो इस तरह से आपने पनीर को ना थोड़ा सा टॉस करके पकाना है। और ये देखिए पनीर के अंदर जो मॉइस्चर था वो ख़त्म हो चुका है। इसके बाद आपने साथ साथ में ही ना पनीर को डाल देना है कढ़ाई के अंदर।
तो चलिए सारे का सारा पनीर मैंने यहाँ पे डाल दिया है। जो कढ़ाई में बटर चिपका रह गया था वो भी आप मिक्स करके डाल दीजिए। गैस की फ्लेम चालू कर देते हैं और पनीर को भी ग्रेवी के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। अब पनीर तो वैसे ऑलरेडी गर्म हो चुका है, तो लास्ट में आपने इसके ऊपर थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालना है और एक छोटा चम्मच भर के इसमें क्रीम डाल दीजिए। क्रीम नहीं है, दूध की मलाई होती है ना घर में, दूध की मलाई को भी अच्छी तरह से मिक्स करके आप डाल सकते हैं इसके अंदर। और के देखिए एकदम होटल और रेस्टोरेंट जैसा कलर आ चुका है इसमें, और जैसा टेस्ट आता है ना वैसा ही आपके paneer butter masala में टेस्ट आएगा। आप ट्राई करके देखिएगा।